हुआ है गाइस कैसे आप लोग आई होब आप लोग अच्छे होंगे वेलकम टू माई चैनल जिसका नाम है रीमा सुधीर और आज मैं बना रहे हूं हल्वा सूजी का तो यह हल्वा दूद से बनाओंगी तो इसका नाम है सूजी का दूद वाला हल्वा तो बहुत टेस्टी बनता है एकदम दूद से भीगा हुए रहता है अब बहुत टेस्टी लगता है खाने में अब बहुत जल्दी रेडी भी हो जाता है बनके तो यहां पर मैं एक गलास दूद ले ली हूं और दो कप सूजी ली थी तो इसमें एट कर दी इसे अच्छे से मिला देती हूं और दो तीन मिनट तक रखोंगे इसे फूलने के लिए अच्छे से इसमें फूल जाए और उसके बाद फिर एक चम्मस कढ़ाई दर रख दी हूं और यहां पर एक चम्मस घी डाल दी बस एक चम्मस घी डालना है जादा नहीं अगर आपको जादा पसंद हो तो जादा भी डाल सकते हैं कोई बात नहीं तो यहां पर में एक चम्मस घी डाली हूं और इसके बाद से जो सूजी दूद भीगो कर रखे थी उसको इसमें एट कर दूंगी तो आज को एकदम कम रखना है तो कुछ इस तरीके से यह हो गया है तो इसमें हलका सा दूद और भी एट करूंगी ताकि यह थोड़ा गीला हो जाए तो यह दूद से ही बनता है हल्वा और काफी टेस्टी बनता है बहुत अच्छा लगता है खाने में तो बच्चे बड़े सबको बहुत पसंद आएगा तो आप लोग भी एक बार ट्राइ किजिएगा और फिर बताइएगा कॉमेंट करके कैसा लगा आप लोगों को यह दूद वाला हल्वा तो यहां पर देख सकते हैं जैसे में आपको बताई कि एक गलास और दूद डालूंगे तो मिनिम्मम दो गलास इसमें दूद लगा है और फिर इलाची डाल दी और कुछ इसमें मैं एड़ नहीं करूंगे जैसे ड्राइ मिला देती हूं तो अथोड़ी देर तक इसको भगो धुकी बस का आज को कम करके थोड़ी देर तक भगो पुक दोंगी इसे अच्छे से मिलने दूद यह तो आप लोग यहां देख सकते हैं यह बहुत टेस्टी बनता है तो यहां पर देख सकते हैं यह चीनी जो है इसमें मिल गया है और बस हलुआ बनके रेडी है यह हलुआ ऐसे ही बनता है यह गोल्डन ब्राउन नहीं रहता है यह हलुआ ऐसे ही बनता है तो आप लोग वह ट्राइक किजिएगा बहुत अच्छा लगेगा खाने में तो लेजिए गर्मा गरम हल्वा बनके रेडी हो गया तो यह रिसीप आप लोग को कैसा लगा आप लोग जरूर प्रताइएगा वीडियो पसंद्द लाइक कोमेंट सेयर जो लो मेरे चैनल पर नहीं है प्लीज आपनों मेरे चैनल को सब्सक्राइब